भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव। स्वागत है आपका prime TV के खास कार्यक्रम में। देश भर में होली को लेकर रंगोत्सव की शुरुआत हो चुकी है। शहर शहर, गांव गांव लोग रंग और गुलाल में लिपटे हुए हैं। चारों तरफ होली को लेकर भारी उत्साह है। देश भर में लोग रंग और गुलाल में सराबोर नजर आ रहे हैं। वहीं ताले और तालीम से पहचान बनाने वाले अलीगढ़ में गंगा यमुना तहजीब के दायरे में हिंदू व समाज के लोगों ने होली पर्व पर एक दूसरे के गुलाल व फूलों से होली खेलकर भाईचारे की मिसाल दी। ये आपको हम संभल की तस्वीर दिखा रहे हैं, जहां संभल में होली को लेकर शहर में उत्सव का दौर शुरू हो गया। शहर के बहजोई इस्लाम नगर रोड स्थित DR resort पर होली मिलन समारोह आयोजित किया गया, जहां फूलों की होली कार्यक्रम में जमकर गुलाल उड़ा। होली स्थल पर होलिका दहन ग्रामीणों के साथ पुलिस ने राजस्व नायब तहसीलदार चौकी प्रभारी मौजूद होकर शांति व्यवस्था के साथ संपन्न कराई जा रही होली। बता दें, शहर शहर होली के रंग देखने को मिल रहे हैं। ये हम तस्वीर आपको संभल से दिखा रहे हैं, जहां बड़े ही धूमधाम तरीके से होली मनाई गई।
होली प्रेम का त्यौहार है और मैं समूचे बहजोई निवासी और जनपद संभल के जितने भी नागरिक हैं, मैं उनको यही संदेश देना चाहता हूं कि होली पर प्रेम और सौहार्द को बनाए रखें। और प्रेम का जो संदेश, जहां अंग्रेजी कल्चर में प्रेम के लिए केवल एक दिन तय कर दिया गया है, वैलेंटाइन डे, लेकिन हमारा जो फागुन का महीना होता है वो पूरा प्रेम का महीना होता है, जिसमें ब्रज की जो होली है, राधा कृष्ण के माध्यम से प्रेम का संदेश सारे संसार में जाता है।
होली मिलन समारोह आपस में लोगों का प्यार बढ़ाने के लिए, एक दूसरे से मिलने के लिए ये हम एक क्लब बनाया है हमने, भारत विकास परिषद शाखा बहजोई के नाम से। उसमें पुरुष व महिलाएं दोनों की सहभागिता रहती है, बच्चे की सहभागिता रहती है। राधा कृष्ण का हमने यहाँ पे डांस रखा है, सांस्कृतिक कार्यक्रम कराते हैं हम, हास्य कवि सम्मेलन का हमने आयोजन किया है। लोगों के लिए ये संदेश जाता है इससे कि वैसे तो हम लोग पूरे दिन अपने व्यस्त रहते हैं काम में, तो इसी बहाने हम शाम में एक होली मिलन समारोह कार्यक्रम रख दिए तो लोग गेट टुगेदर हो जाती है, एक दूसरे से मिलना हो जाता है लोगों का। तो।
शाहजहांपुर में होली पर्व और लाट साहब के जुलूस को शांतिपूर्ण संपन्न कराने के लिए शहर से लेकर बरेली के अधिकारियों ने शाहजहांपुर में डेरा डालना पड़ता है। अनोखे लाट साहब को जुलूस को संपन्न कराने के लिए आज डीएम और एसपी ने पुलिस लाइन में बैठक की, जिसमें बाहर से आया पुलिस बल और स्थानीय अधिकारियों को ड्यूटी के बारे में जानकारी दी गई। साथ ही उनको त्योहार और लाट साहब के जुलूस के बारे में बताया गया, आखिर कैसे उनको ड्यूटी की जिम्मेदारी निभानी होगी। होली स्थल पर होलिका दहन ग्रामीणों के साथ पुलिस ने राजस्व नायब तहसीलदार चौकी प्रभारी मौजूद होकर शांति व्यवस्था के साथ साथ संपन्न कराई जा रही होली शांति व्यवस्था के साथ होली पर्व भाईचारे का प्रतीक है। होली स्थल का निरीक्षण किया गया। बता दें, हर कोई होली के रंगों में सराबोर नजर आ रहा है। कहीं गुलाल तो कहीं फूलों की होली खेली गई। हर तरफ होली के रंग देखने को मिल रहे हैं। वहीं त्योहार के मद्देनजर प्रशासन भी अलर्ट नजर आ रहा है। बता दें, शहर शहर होली की धूम देखने को मिल रही है। कहीं गुलाल तो कहीं फूलों की होली खेली जा रही है और त्योहार के मद्देनजर प्रशासन भी अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। हर कहीं होली के रंग बिखरे हुए हैं। रंग की तस्वीरें आप साफ तौर पर देख सकते हैं। शहर शहर होली की धूम देखने को मिल रही है। लोग बड़े ही धूमधाम के साथ ढोल बाजों के साथ होली का पर्व मना रहे हैं। कहीं होली तो कहीं गुलाल के साथ लोग होली खेल रहे हैं। ये संभल से आप तस्वीरें देख रहे हैं, जहां बड़े ही धूमधाम के साथ होली मनाई गई है। नाच गानों के साथ होली का पर्व मनाया जा रहा है। हर कोई होली के रंगों में सराबोर नजर आ रहा है।
होली प्रेम का त्यौहार है और मैं समूचे बहजोई निवासी और जनपद संभल के जितने भी नागरिक हैं, मैं उनको यही संदेश देना चाहता हूं कि होली पर प्रेम और सौहार्द को बनाए रखें।
और प्रेम का जो संदेश, जहां अंग्रेजी कल्चर में प्रेम के लिए केवल एक दिन तय कर दिया गया है वैलेंटाइन डे, लेकिन हमारा जो फागुन का महीना होता है वो पूरा प्रेम का महीना होता है, जिसमें ब्रज की जो होली है राधा कृष्ण के माध्यम से प्रेम का संदेश सारे संसार में जाता है।
होली मिलन समारोह आपस में लोगों का प्यार बढ़ाने के लिए, एक दूसरे से मिलने के लिए ये हम एक क्लब बनाया है हमने, भारत विकास परिषद शाखा बहजोई के नाम से। उसमें पुरुष व महिलाएं दोनों की सहभागिता रहती है, बच्चे की सहभागिता रहती है। राधा कृष्ण का हमने यहाँ पर डांस रखा है, सांस्कृतिक कार्यक्रम कराते हैं हम, हास्य कवि सम्मेलन का हमने आयोजन किया है। लोगों के लिए ये संदेश जाता है इससे कि वैसे तो हम लोग पूरे दिन अपने व्यस्त रहते हैं काम में, तो इसी बहाने हम शाम में एक होली मिलन समारोह कार्यक्रम रख दिए तो लोग गेट टुगेदर हो जाती है, एक दूसरे से मिलना हो जाता है लोगों का, तो इसलिए।
देश भर में होली को लेकर रंगोत्सव की शुरुआत हो चुकी है। शहर शहर, गांव गांव लोग रंग और गुलाल में लिपटे हुए नजर आ रहे हैं। चारों तरफ होली को लेकर भारी उत्साह है। देश भर में लोग रंग और गुलाल में सराबोर नजर आ रहे हैं। वहीं ताले और तालीम से पहचान बनाने वाले अलीगढ़ में गंगा जमुनी तहजीब के दायरे में हिंदू व समाज के लोगों ने होली पर्व पर एक दूसरे के गुलाल व फूलों से होली खेलकर भाईचारे की मिसाल दी है। अब आपको लेकर चलते हैं संभल, जहां संभल में होली को लेकर शहर में उत्सव का दौर शुरू हो गया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, तस्वीरें संभल की हैं, जहां होली बड़े ही धूमधाम से मनाई जा रही है। गाने बाजे के साथ लोग धूमधाम से होली का पर्व मना रहे हैं। बता दें, शहर के बहजोई इस्लाम नगर रोड स्थित DR resort पर होली मिलन समारोह का आयोजित किया गया, जहां फूलों की होली कार्यक्रम में जमकर गुलाल उड़ा। होली स्थल पर होलिका दहन ग्रामीणों के साथ पुलिस ने राजस्व नायब तहसीलदार चौकी प्रभारी मौजूद होकर शांति व्यवस्था के साथ संपन्न कराई जा रही। होली शांति व्यवस्था के साथ संपन्न हुई। होली पर्व भाईचारे का प्रतीक है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं संभल की तस्वीर है, जहां बड़े ही धूमधाम के साथ होली मनाई गई। अब आपको बताते हैं शाहजहांपुर के बारे में, जहां होली पर्व और लाट साहब के जुलूस को शांतिपूर्ण संपन्न कराने के लिए शहर से लेकर बरेली के अधिकारियों को शाहजहांपुर में डेरा डालना पड़ता है। अनोखे लाट साहब को जुलूस को संपन्न कराने के लिए SDM और SP ने पुलिस लाइन में बैठक की, जिसमें बाहर से आया पुलिस बल और स्थानीय अधिकारियों को ड्यूटी के बारे में जानकारी दी गई। साथ ही उनको त्योहार और लाट साहब के जुलूस के बारे में बताया गया, आखिर कैसे उनको ड्यूटी की जिम्मेदारी निभानी होगी।
वहीं आपको ले चलते हैं औरैया, जहां पर होली के मौके पर छापेमारी की कार्रवाई की गई है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं छापेमारी की कार्रवाई की गई है।
साहिबान लोग और हमारे एक्साइज सर्किल एक्साइज इंस्पेक्टर उसमें शामिल हैं, बाकी पुलिस का स्टाफ शामिल है। उसमें लगातार दबिशें पड़ रही हैं ताकि कोई अवैध शराब न बिके। और ये दुकानों पर भी चेकिंग जारी हैं, दुकानों पर भी लगातार चेकिंग हो रही हैं। एसडीएम साहिबान लोग भी दुकानों पर एक्साइज इंस्पेक्टर आबकारी निरीक्षक के साथ चेकिंग कर रहे हैं और सीओ साहिबान लोग भी आबकारी निरीक्षक के साथ चेकिंग कर रहे हैं।
अभी तक सरकारी दुकान में किसी प्रकार की गड़बड़ी पाई गई?
नहीं, अभी तक सरकारी दुकान में किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी नहीं पाई गई। किसी।
औरैया से तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां होली के मद्देनजर छापेमारी की कार्रवाई की गई है। ये शाहजहांपुर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां होली के मद्देनजर बैठक की गई है। कहीं गुलाल तो कहीं फूलों की होली खेली गई है। का पर्व नजदीक है, वैसे ही शहर के प्रमुख बाजारों में रौनक बढ़ रही है। पर्व मनाने के लिए सामान की सूची के साथ लोग दुकानों पर पहुंचने लगे हैं। दुकानदार भी एक एक कर उन्हें निकलवाने में लगे हैं। भीड़ के चलते कहीं 2 तो कहीं 3 घंटे तो कहीं पूरा दिन लग रहा है। उधर पिचकारी, रंग, गुलाल, मेवा की दुकानों पर इस समय सबसे ज्यादा ग्राहक आ रहे हैं। शहर में भारी भीड़ देखने को मिल रही है। तरह तरह की परंपरागत व आधुनिक पिचकारियां, रंग, अबीर, गुलाल की दुकानें सभी को अपनी ओर आकर्षित कर रही हैं। तो ये आपने देखा शहर शहर होली के रंग। आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए बने रहिए prime tv के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।